Hello everyone, welcome to our channel ISC steno. आज हम स्टार्ट कर रहे हैं डे 11 का लेक्चर। इससे पहले जो है डे 10 तक हमने कवर किया था लास्ट वीडियो में। अगर आपने नहीं देखा है तो सारे लेक्चर्स एक बार देख लेना डे 1 से, पूरी सीरीज़ बनी हुई है इस चैनल पे, ठीक है। सारे के सारे हमने जो है common error सॉल्व किए हैं विद एक्सप्लेनेशंस आपके। ऐसा नहीं कि खाली ए बी सी लिख दिया है, पूरे की पूरी सॉल्विंग है। That is the main thing, क्योंकि आपको पता होना चाहिए कि किसका रीज़न क्या है, राइट। और यही जो है मेजर वेटेज लेते हैं आपके ssc EXAMS के अंदर, ठीक है। चाहे वो आपका सीजीएल का हो, आपका steno का एग्ज़ाम हो, सी जी, अ, सी पी ओ हो, कोई भी एग्ज़ाम हो, हर किसी एग्ज़ाम में, चाहे KVS हो, जिसमें भी इंग्लिश आएगी उसमें common error आएंगे ही आएंगे, ठीक है। चलो स्टार्ट कर लेते हैं पहला क्वेश्चन से। फर्स्ट क्वेश्चन आ रहा है, I must learn to distinguish good from bad. अब वो क्या बोल रहा है कि हमें सीखना चाहिए कि अच्छे और बुरे में डिस्टिंग्विश करना। अब अच्छा और बुरा क्या है, यहाँ पे दो कम्युनिटी की बात हो रही है कि अच्छे लोग भी होते हैं और बुरे लोग भी होते हैं। और जब हम कम्युनिटी की बात करते हैं, ग्रुप ऑफ पीपल की बात करते हैं, तो उससे पहले हम द लगाते हैं। आपको याद होगा हमने पिछले से पिछले में किया था, जैसे द पुअर लिखा था। द पुअर मतलब क्या, जितने भी पुअर हैं, जितने भी गरीब हैं, उस सेंस में खाली पुअर नहीं होगा, द रिच लगाया था कि जितने भी अमीर वर्ग हैं, तो उससे पहले क्या हमने द लगाया था। वैसे ही यहाँ पे क्या हो जाएगा, द गुड हो जाएगा, फ्रॉम द बैड हो जाएगा। तो इस थर्ड पार्ट में error है, ठीक है, द का यूज होगा क्योंकि हम ग्रुप ऑफ पीपल को रेफर कर रहे हैं। अगला आ रहा है the children laughed at the clown. अब यहाँ पे error ऐसा कोई दिख नहीं रहा, अगर होगा भी तो क्या होगा, लाफ्ट के साथ आगे प्रेपोजिशन का error होगा, पर लाफ्ट के साथ तो एट ही लगता है, तो यानी ये नो error का क्वेश्चन है। आपको याद करना पड़ेगा कि लाफ्ट के साथ एट रहता है फिक्स प्रेपोजिशन में, और वहाँ लाफ्ट इन लिख देंगे, लाफ्ट फॉर लिख देंगे, पर क्या आएगा, एट आएगा, क्योंकि हमें याद है कि एट आएगा, इसलिए हमें पता है कि यहाँ पे कोई error नहीं है, ठीक है। अगला देखो, they persisted on their going in spite of rain. They persisted, persisted क्या होता है, कंटिन्यू करना किसी भी चीज़ को, नहीं नहीं करना है मुझे, जाना है हमें, बारिश हो रही, तूफान आ रहा है, हमें जाना है, परसिस्ट करना, ठीक है। और परसिस्ट का एक रूल होता है कि परसिस्ट वर्ड के साथ हमेशा ही इन का यूज़ होता है, ऑन का यूज़ नहीं होता। मैं यहाँ नीचे लिख रही हूँ, इन आ जाएगा, ठीक है, परसिस्टेड इन हो जाएगा। तो सेकंड पार्ट में हमारा error है, ठीक। अगला देखो, she was ill for 5 days when the doctor was sent for. वो क्या थी, पिछले 5 दिन से बीमार थी जब डॉक्टर को भेजा गया। अब ये क्या है, पास्ट की एक्टिविटी है, चल रही है। और एक चीज़ ट्रिक और भी है इसमें कि अगर आपको फॉर और सिंस दिखता है तो वहाँ पे हमेशा ही परफेक्ट कॉन्टिन्यूस लगता है। बाकी कि अगर प्रेजेंट का लगा हुआ है कोई वर्ब तो वो प्रेजेंट में चलेगा, और अगर पास्ट का है तो पास्ट में चलेगा। अब यहाँ पे वॉज था, वॉज तो पास्ट का है, तो हमें पता चला कि भाई ये आपका पास्ट परफेक्ट होगा, तो वॉज इल की जगह यहाँ पे आ जाएगा हैड बीन इल, Had been ill, had been ill. इस वीडियो का पीडीएफ आप लोग टेलीग्राम से ले सकते हो। मैं अभी लेक्चर के बाद हम लोग अपडेट कर देंगे, तो आप वहाँ पे भी हमसे जुड़ जाना। जिन जिन बच्चों के पास बुक्स नहीं है टेंशन मत लेना, इसका पीडीएफ हम लोग अपलोड कर देंगे, आप वहाँ से भी इसे कॉपी कर सकते हो, ठीक है। और साथ साथ कॉपी के अंदर बनाते चलना, पहले वीडियो को पूरा देखना। देखो अभी अभी पूरा पहले समझ लो लॉजिक, फिर उसके बाद रात को एक बारी या कल दोबारा से वीडियो को प्ले करना, क्वेश्चंस कॉपी करना और उसके error साथ साथ लिखते रहना बहुत ज़रूरी है। खाली देख के चले जाओगे तो वो सिर के ऊपर से चला जाएगा। जब तक कॉपी में लिख के उसके error नहीं लिखोगे कि इसका मतलब ये है कि ये पास्ट में था इस वजह से यहाँ ये लगा है, तब तक आपको प्रॉब्लम आती रहेगी common error के अंदर, ठीक है। अगला देखो, the United Nations inquired for a ceasefire. जो यूनाइटेड नेशन है क्या वो इंक्वायरी करेगा सीज फायर के लिए? सीज फायर का मतलब क्या होता है? पहली चीज़ तो ये, सीज फायर का मतलब होता है कि एग्रीमेंट करना कि भाई अब लड़ाई लड़ाई बंद कर दो, बहुत तबाही हो गई है, बंद करो लड़ाई। तो अब जब हम कर रहे हैं तो अपील बोलेंगे ना, इंक्वायरी थोड़ी बोलेंगे। यहाँ पे तो इंक्वायर्ड लिख दिया है, तो क्या आ जाएगा यहाँ पे? अपील्ड आ जाएगा, अपील्ड, ठीक है। तो United Nation appealed for a ceasefire, तो हमारे सेकंड पार्ट में error है, ठीक है। अपील करना, फॉर्मल रिक्वेस्ट करना कोर्ट को कि भाई डिसीजन लो, हम अपील डाल रहे हैं अपनी कि बंद करो सीज फायर को, ठीक है, लड़ना झगड़ना बंद करो। अगला आ रहा है Ghana, Nigeria and Gambia each have parts to play in the development of Africa. अब क्या है, इन सभी जगहों का क्या है, बहुत योगदान है डेवलपमेंट में अफ्रीका की, ठीक है। ये सारी जगहों के नाम है अफ्रीका के अंदर, घाना, नाइजीरिया, गैम्बिया, ये सारी जगहें हैं अफ्रीका के अंदर। इनका क्या है, बहुत मेजर पार्ट है डेवलपमेंट में। और हमने चैप्टर में रूल पढ़ा था ईच एवरी वाला कि अगर ईच आता है तो उसके साथ हर चीज़ क्या लग जाती है, सिंगुलर लग जाती है। तो यहाँ पे हैज़ आ जाएगा, सिंगुलर वर्ब लगेगा, क्योंकि ईच क्या है, सिंगल है, ब्रह्मचारी है, उसके साथ हर चीज़ क्या होती है, सिंगुलर हो जाती है। ईच, एवरी, आइदर, नाइदर, इसके साथ हमेशा हैज़ लगता है, ठीक है। ये रूल था। अगला देख लेते हैं। In these days of inflation, a 10 rupee note will not buy you even an ordinary meal. आजकल की इन्फ्लेशन की दुनिया में जहाँ क्या है, चीज़ों के रेट बढ़ रहे हैं, वहाँ पे क्या है, दस रुपये में आपको एक अच्छा खाना, आम खाना नहीं मिल सकता। अब जो यहाँ अ टेन रुपी नोट है, ये हमारा कंपाउंड adjective है। मतलब जब भी ऐसे कोई नंबर लिखा होता है, a ten rupee note, a hundred rupee note, तो इसमें क्या होता है, बीच में डैश का यूज़ होता है। तो जब लिखेंगे तो ये ऐसे बनेगा, टेन डैश रुपीज़ नहीं आएगा, रुपी हो जाएगा, ठीक है, अ टेन रुपी नोट हो जाएगा। ये इसमें error है।
आगे देखते हैं। Shahjahan was an heir at the Mughal throne. Shahjahan क्या था? वारिस था मुगल थ्रोन का। अब हेयर क्या होता है? वारिस होता है, सक्सेसर होता है प्रॉपर्टी का। हेयर के साथ कभी भी आप जो है एट नहीं लगाते, हेयर का हमेशा फिक्स प्रेपोजिशन टू होता है। तो क्या आ जाएगा? हेयर टू, और सेकंड पार्ट में error है आपका, एट नहीं आएगा, ठीक है। अगला देखो, he walks as if the earth belong to him. वो ऐसे चलता था जैसे पूरी धरती उसकी है। ये सेंटेंस क्या है? एज इफ जब वर्ड आते हैं तो ये इमेजिनरी कंडीशन वाले वर्ड्स हो जाते हैं, ठीक है। और इमेजिनरी कंडीशन वाले वर्ड में हम क्या करते हैं, हम पास्ट का लेते हैं, ठीक। तो अगर पास्ट का लेते हैं तो यहाँ तो क्या लिखा हुआ है, he walks as if the earth belong to him. किस पार्ट में error है बताओ? Error है कि नहीं है? हम पास्ट में लेते चीज़ों को। एज if ने बताया भाई वो ऐसे चलता था जैसे उस धरती उस पर उसकी है पूरी की पूरी। अब अगर पास्ट में चलता तो यहाँ तो बिलोंग्ड ऑलरेडी दिया हुआ है वर्ब का सेकंड फॉर्म, यानी इस क्वेश्चन के अंदर कोई भी error नहीं है, ठीक है, कोई भी error नहीं है। जब भी हम कुछ ऐसा देखते हैं, चाहे इमेजिनरी सिचुएशन होती है और एज इफ वर्ड जो है पास्ट को डिनोट करता है, तो आगे क्या है, पास्ट के ही वर्ब्स लगते हैं और यहाँ लगा हुआ है। अगर यहाँ लिखा होता बिलोंग तो error होता, तो उसको ठीक करके बिलोंग करते, बट यहाँ ऑलरेडी ठीक है, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखो, even if he was a god I would not trust him. अगर वो भगवान भी होता तो भी मैं उस पर विश्वास नहीं करता। मतलब इतना गया गुजरा है वो इंसान, ठीक है, कि अगर उसके पास सुपर पावर आ भी जाए भगवान की तो भी उस पर कोई विश्वास नहीं करेगा, ठीक। अब इवन इफ, इवन इफ भी क्या है आपका, वही सेम पास्ट को रिप्रेजेंट कर रहा है जैसे एज इफ था। और इवन इफ ही वॉज नहीं होता, इफ के बाद बेसिकली हमने इमेजिनरी वर्ड्स में किया था कि इफ के बाद चाहे सब्जेक्ट सिंगुलर हो चाहे प्लूरल हो, हमेशा उसके साथ हम वर ही लगाते हैं। तो वॉज की जगह पे यहाँ पे वर आ जाएगा, ठीक है, ये error है। Even if he were a god I would not trust him. Next देखो, the first inning of the match was very sensational. The first inning हमने नाउन चैप्टर में किया था, इनिंग वर्ड कुछ नहीं होता, इनिंग्स होता है। तो ये बहुत ही छोटा सा error है जो आता है, पढ़ने में लगेगा कि इनिंग ठीक दिया हुआ है, बट नहीं, वहाँ एस लगेगा, क्योंकि इनिंग्स का मतलब ही होता है सेवरल इनिंग्स, बहुत सारी इनिंग्स, ठीक है। तो इस फर्स्ट पार्ट को मार्क कर लेते हैं, error इस पार्ट में। नेक्स्ट आ रहा है, how long it takes to travel from Chennai to Trichy by train, कि कितना समय लगता है ट्रैवल करने के लिए चेन्नई से त्रिची तक। अब जब स्टेटमेंट में हाउ लॉन्ग आता है, ऐसी स्टेटमेंट जब स्टार्टिंग हाउ लॉन्ग से हो रही है, उसके बाद आपका सवाल हो गया, हाउ का मतलब क्या हो गया, सवाल, तो हेल्पिंग वर्ब आएगा ना पहले, तो यहाँ पे डू या डज का यूज़ होता है, ठीक है। क्या यूज़ होता है, डू या डज का यूज़ होता है। अब डू या डज में से क्या लगेगा, इज क्या है, इट क्या है आपका, इट सिंगुलर है, तो हम डज का यूज़ करेंगे। तो क्या आ जाएगा, how long does it takes to travel from Chennai to Trichy.
तो हमारा इस फर्स्ट पार्ट में error है। डज लिखो, डू नहीं लिखना, समझाने के लिए मैंने लिखा है, क्योंकि how long के बाद it subject जो है सिंगुलर है, इसी वजह से वहाँ डज आ रहा है। और जब भी स्ट्रक्चर में स्टार्टिंग में how long दिखेगा तो आप चेक करोगे कि आगे का सब्जेक्ट क्या है, सिंगुलर है प्लूरल है, और अगर सिंगुलर है तो वो सिंगुलर लगेगा, ठीक है। और ये टेक्स नहीं होगा, टेक होगा, ठीक है, क्योंकि ऑलरेडी हमने डज में ई एस लगा दिया है, इस वजह से वर्ब में हम ई एस नहीं लगाएंगे, टेक्स नहीं करेंगे। अगला देखो, I was laying down when the door bell rang. मैं क्या है, लेटा हुआ था जब घंटी बजी। नॉर्मली बजती जब हम लेटते तभी घंटी बज जाती है अचानक से, या तभी कोई आवाज़ मार देता है ये कर दो वो कर दो, राइट, ठीक है। तो लेइंग नहीं होगा, लाइंग हो जाएगा। लाइंग मतलब क्या होता है, लेटना सीधा होके फ्लैट पोजीशन के अंदर, तो यहाँ पे लाइंग आएगा। अगला देखो, नेक्स्ट आ रहा है, I told the teacher that the homework set for the day was much too heavy for us to complete. मैंने टीचर को ज्ञान दिया कि भाई जो आपने होमवर्क बोला था वो बहुत ही ज़्यादा हैवी है, बहुत ही ज़्यादा है कंप्लीट करने के लिए। ये कोई शैतान बच्चा ही होगा जो टीचर को बोल रहा है ऐसा। I told the teacher, मैंने टीचर को बोला, वर्ब का सेकेंड फॉर्म है, that the homework set for the day was, सब कुछ पास्ट में चल रहा है, टू हैवी फॉर अस, मतलब बहुत ही ज़्यादा है। जब भी too T double O two लगता है वो नेगेटिव सेंस में यूज़ होता है, क्यों क्या कहना चाह रहा है कि बहुत ही ज़्यादा काम दे दिया आपने, कि हमने एक्सपेक्ट किया था कि आप दो चार क्वेश्चन दोगे, आप पचास क्वेश्चन दे के बैठ गए हो हमें, ठीक है। तो ये नेगेटिव सेंस में है। तो क्या होगा यहाँ पे, वर्ब के फॉर्म सारे ठीक है, पास्ट में चल रहा है, पास्ट में उसने बताया, तो ये नो error का क्वेश्चन है, इसमें कोई भी error नहीं है, ठीक। आगे देखते हैं अगला question, someone they don't know who knocked at the door in midnight. कोई तो था जो उनको नहीं पता था कौन था वो, उसने वही रात को, आधी रात को बेसिकली दरवाज़ा खटखटा दिया। सबसे बुरे लोग लगते हैं जब नींद आए और वो दरवाज़ा खटखटा दे आप लोगों का। तो डोर के बाद क्या है, डोर के बाद यहाँ पे इन्होंने इन लगा रखा है, डोर इन नहीं होता, डोर एट होता है, ठीक है। तो इस थर्ड पार्ट में आपका error है। तो क्या हो जाएगा, someone they don't know who knocked at the door at midnight. अगला क्वेश्चन आ रहा है, seldom if ever nature does operate in closed and separate compartments. ऐसा कभी-कभी होता है कि जो नेचर है वो ऑपरेट करता है सेपरेट एंड क्लोज्ड कंपार्टमेंट्स के अंदर। अब इस क्वेश्चन के अंदर सेल्डम इफ एवर पेयर दिख रहा है और यहाँ पे डज की जो प्लेसिंग है ये गलत है, ये seldom if ever does nature यहाँ आना चाहिए, ठीक है, ये यहाँ नहीं आएगा, ये सुपरफ्लुअस हो जाएगा। तो seldom if ever does nature operate, पहला हेल्पिंग वर्ब आएगा फिर सब्जेक्ट आएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, Mohan leapt on the opportunity that came his way. Mohan ने क्या किया, अपॉर्चुनिटी को लपक लिया, मतलब उसको एक्सेप्ट किया अपॉर्चुनिटी को जो उसे मिल रही थी। तो लेफ्ट के साथ कभी भी ऑन का यूज़ नहीं होता, लेफ्ट के साथ हमेशा ही आपका एट आता है। क्या आता है, एट आता है। तो Mohan leapt at the opportunity that came his way, ठीक है।
अगला, water contamination has become more serious since chemist have begun to use new substances. अब पानी की कंटामिनेशन क्या है, बहुत ज़्यादा बढ़ गई है, क्योंकि जो केमिस्ट है वो बहुत ही तरह तरह के नए नए सब्सटेंसेस यूज़ करने लग गए हैं। तो बिगन के बाद टू यूज़ नहीं होगा, बिगन यूजिंग हो जाएगा, ठीक है। बिगन के बाद क्या हो जाएगा, यूजिंग। मैं नीचे लिख रही हूँ, have begun using new substances, ठीक। सेकेंड पार्ट में error है हमारा। नेक्स्ट देखो, due to inflation the cost of living escalated in the last one year. Inflation की वजह से क्या है, जो कॉस्ट ऑफ लिविंग है वो बढ़ गई है। जो पास्ट का क्या है सेंटेंस के अंदर इफेक्ट हो रहा है प्रेजेंट में, क्योंकि इन्फ्लेशन थी तो इस वजह से क्या है, कॉस्ट ऑफ लिविंग भी बढ़ गई है, सब चीज़ें महंगी हो रही है, रेंट महंगा हो रहा है, पेट्रोल महंगा हो रहा है, घर महंगे हो रहे हैं, राइट, इन्फ्लेशन की वजह से। तो अब यहाँ पे क्या है, पास्ट का इफेक्ट क्या है, प्रेजेंट पे पड़ रहा है, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, प्रेजेंट परफेक्ट टेंस का यूज़ किया जाएगा। खाली आपका एस्केलेटेड नहीं लिखेंगे यहाँ पे, यहाँ पे हो जाएगा has escalated, has escalated in the last one year, ठीक। अगला देखो, just as I was entering the room the family was going for a party. जैसे ही मैं एंटर कर रहा था कमरे के अंदर, मैंने देखा अरे मेरा परिवार तैयार होके क्या है, पार्टी के लिए जा रहा है। तो पार्टी के लिए जा रहा है अगर, तो यहाँ पे क्या आ जाएगा, गोइंग फॉर अ पार्टी नहीं होता, गोइंग टू अ पार्टी होता है। और हम कई बार गलत भी बोल देते हैं, तो गोइंग टू अ पार्टी हो जाएगा, ठीक है। अगला, the arm was so badly injured that he must have it amputated. मतलब जो उसकी आर्म थी, बाजू थी, वो इतनी बुरी तरीके से क्या है, इंजर हो चुकी थी कि उसे काटना ही पड़ना था। एम्प्यूटेटेड का मतलब होता है काटना, अलग कर देना बॉडी के हिस्से से। तो किस पार्ट में इसमें error है, error है इस क्वेश्चन में कहीं दिख रहा है आपको? स्टार्टिंग में क्या है, the arm was so badly, past में दिया हुआ है, ठीक है। दैट ही मस्ट हैव नहीं होगा, उसको कराना ही पड़ा, तो क्या आ जाएगा, had to get it. That he, मैं यहाँ नीचे लिख देती हूँ ये, that he had to get, space थोड़ी कम है ना इसमें, इसलिए यहाँ लिख दिया मैंने, had to get it amputated. Second part में error है। अगला, you need not tell a lie when जज asked you where you were when the crime was committed. तुम्हें झूठ बोलने की ज़रूरत नहीं थी कि जब जब जज ने पूछा तुमसे कि भाई तुम कहाँ थे जब क्राइम हुआ था, ठीक है, तो need not tell a lie सही है क्या यहाँ पे? अब यहाँ पे क्या है, दो सिचुएशंस है, दो इवेंट हो रहे हैं पास्ट में। अब दो इवेंट में क्या होता है कि जो भी पहला इवेंट होता है वो क्या होता है, पास्ट परफेक्ट में होता है। पहला क्या है, उसने झूठ बोला जज के सामने, क्या जब जज ने उससे पूछा तो उसने झूठ बोला, पहला इवेंट है, तो ये पास्ट परफेक्ट टेंस में होगा। तो you need not tell a lie की जगह पे होगा आपका, यहाँ पे इसकी जगह पे होगा you need not have told a lie, need not Have told a lie, यहाँ ऐसे आएगा, टेल का टोल्ड हो जाएगा, ठीक है। हैव के बाद वी थ्री लगता है ना, इस वजह से, ठीक। फर्स्ट पार्ट में error है हमारा। नेक्स्ट देखो, अगला आ रहा है, mobile phones are so importance these days that they are no longer luxury items items but have become necessity. Mobile phone क्या है, इतने ज़रूरी हो गए हैं क्या? इंपॉर्टेंस वर्ड ठीक है यहाँ पे, इंपॉर्टेंस थोड़ी होता है, इंपॉर्टेंट होता है ना, ज़रूरी हो गए हैं, इम्पॉर्टेंट होगा, इम्पोर्टेंस नहीं होगा, ठीक है। ये error है, बहुत ही बेसिक सा error था, ये तो कोई भी ढूंढ लेगा। अगला, the process was too simple and easy to understand that it hardly took five minutes for us to grasp it. जो प्रोसेस था इतना ज़्यादा ईजी था कि भाई हमें बस पाँच मिनट लगे उसे समझने में, ग्रास्प करना मतलब समझना चीज़ों को। तो यहाँ पे कभी भी टू यूज़ नहीं करते, टू नेगेटिव को बताता है कि भाई इतना ही लंबा था कि घंटों लग गए, बट यहाँ तो पॉजिटिव चीज़ हो रही है कि भाई बस पाँच मिनट में समझ आ गया। और हमने देखा यहाँ पे कि यहाँ पे दैट भी लगा हुआ है, और पॉजिटिव पेयर में हम लोग टू का भी यूज़ नहीं करते, that use करते हैं, सो that का पेयर होता है। तो यहाँ पे क्या आ जाएगा, सो का यूज़ होगा, और दैट जो है वो ऑलरेडी यहाँ दिया हुआ है, तो हो जाएगा the process was so simple and easy to understand that it hardly took five minutes for us to grasp it, ठीक है। अगला देखो, the decapitated body of a young girl was discovered yesterday. Decapitated body मतलब क्या, जिसका सर कटा हो, सर कटी बॉडी देखी एक यंग गर्ल की, कहाँ, येस्टरडे पाई गई। अब क्या है यहाँ पर डिस्कवर्ड है, डिस्कवरी थोड़ी हो रही है कोई यहाँ पे, इन्वेंशन थोड़ा हो रहा है। अब वो अचानक से मिल गई तो क्या होता है, अचानक से मिलना में क्या होता है, फाउंड का यूज़ करते हैं, फाइंड फाउंड का यूज़ करते हैं इंस्टेड ऑफ डिस्कवर करना, ठीक है। तो यहाँ पे क्या आ जाएगा, यहाँ पे आपका आ जाएगा डिस्कवर्ड की जगह पे फाउंड हो जाएगा। फाउंड भी क्यों होगा, क्योंकि येस्टरडे जो है पास्ट की बात हो रही है, इसी वजह से फाइंड का हमने फाउंड कर दिया है, ठीक है। इस पार्ट में error है फोर्थ वाले में। नेक्स्ट देखो, we really wanted to go to the park but we were told not to go out if it rain. हम जाना चाहते थे पार्क बट हमें बोला गया कि भाई अगर बारिश हो गई तो तुम लोग बाहर नहीं जाओगे। तो अब यहाँ चीज़ें पास में चल रही हैं, वांटेड हो गया, we वर हो गया, टोल्ड हो गया, पास में चल रहा है। तो भाई रेन यहाँ पे if condition है, तो it rain का क्या मतलब है, रेन्ड होगा ना, if it rained पास में होगा, तो ये रेन्ड हो जाएगा यहाँ पे। फोर्थ पार्ट में आपका error है, ठीक। आगे देखो, बस थोड़ा सा रह गया है, सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं, ठीक है, किसी को भी मिस नहीं करना। It has been said that history is the essence of innumerable biography. ऐसा कहा गया है कि जो हिस्ट्री है क्या है, वो बहुत सारी बायोग्राफी से भरी पड़ी है, ठीक है। तो बहुत सारी है ना, इन्यूमरेबल क्या होता है मतलब बहुत सारी होता है, प्लूरल है, तो बायोग्राफी यहाँ तो सिंगुलर लिखा हुआ है, तो ये बायोग्राफीज हो जाएगा, आई ई एस लग जाएगा इसमें, ठीक है। इस पार्ट में error है।
अगला, the International Day Against Drug Abuse and Illicit Trafficking is observed on June 26। जो drug abuse and illicit trafficking का डे है वो 26 जून को ऑब्जर्व किया जाता है। तो ट्रैफिकिंग क्या है? इट्स एन अनकाउंटेबल नाउन, ठीक है। ट्रैफिकिंग अनकाउंटेबल अगर नाउन है तो उसके साथ कभी भी एस नहीं लगता, ठीक है। ये एस का error है, यहाँ पे लिख लो, यहाँ पे अनकाउंटेबल नाउन है, ये फर्स्ट पार्ट में error है आपका, ठीक है। अगला देखो, if man makes proper use of his time and opportunities and follow his aim in life with patience and perseverance, he is sure to succeed. अब ऐसे सेंटेंस बड़े खतरनाक लगते हैं बच्चों को कि भाई इतना बड़ा सेंटेंस दे दिया है, कहाँ error होगा। और ट्रस्ट मी, जो बड़े सेंटेंसेस होते हैं वो सबसे ईजी होते हैं। क्यों? क्योंकि जब आपको डाटा ज़्यादा दिया जाता है तो आप एनालाइज बहुत अच्छे तरीके से कर सकते हो कि error कहाँ पे है। अब यहाँ पे देखो क्या दिया हुआ है, if man makes, if man makes, man क्या है, सिंगुलर है, मेक्स यहाँ पे सिंगुलर वर्ब दिया हुआ है, ठीक है। Proper use of his time, अपने टाइम का प्रॉपर यूज़ करे, and opportunity, opportunities and follow. अब फॉलो तो वर्ब है ना, अब अगर वर्ब जो है वो किस पे डिपेंड करता है, सब्जेक्ट पे डिपेंड करता है। सब्जेक्ट मैन तो सिंगुलर है, तो यहाँ पे क्या आ जाएगा, फॉलोज आ जाएगा, ठीक है, क्योंकि वर्ब के साथ एस लगाते हैं हम लोग उसे सिंगुलर करने के लिए। देखा, इजी तो स्टार्टिंग में ही मिल गया। तो आपको बस देखना है कि सब्जेक्ट क्या है, सब्जेक्ट क्या सिंगुलर है, तो आगे क्या वर्ब जो है वो सिंगुलर दिया है कि नहीं दिया, बस दैट्स इट, और कुछ नहीं देखना इसके अंदर, ठीक है। तो यहाँ मार्क करेंगे तो हम यहाँ पे लिखेंगे फॉलोज वाला, इसमें फॉलोज हो जाएगा, ठीक। अगला देखो, अगला आ रहा है jewellery retailers across India decided to suspend sold of gold coins and bars for 6 months. जितने भी ज्वेलरी के रिटेलर्स थे ऑल ओवर इंडिया, उन्होंने डिसाइड किया कि भाई क्या गोल्ड कॉइन्स एंड बार्स हम अभी अगले 6 महीने तक नहीं बेचेंगे, ठीक है। अब ज्वेलरी रिटेलर्स अक्रॉस इंडिया, इसमें तो कोई error नहीं दिख रहा, डिसाइडेड पास्ट में हो गया, to suspend sold of gold coins, क्या कुछ अजीब सा नहीं लग रहा, सोल्ड थोड़ी होता है, क्या आएगा, सेल आएगा, sale of gold coins, sale of gold coins and bars for 6 months. यहाँ पे वी वन का यूज़ होगा, वी टू का यूज़ नहीं होगा, क्योंकि सेल होती बिक्री, सोल्ड होता है बेच दिया, ठीक है। तो ज्वेलरी रिटेलर्स जितने भी थे उन्होंने डिसाइड किया था कि हम गोल्ड की बिक्री, सेल, गोल्ड कॉइन्स की जो बिक्री है और बार्स की बिक्री है अगले 6 महीने तक हम नहीं करेंगे, तो सेल आ जाएगा, सेल ऑफ गोल्ड कॉइन्स, ठीक है। तो error आपका हो जाएगा इस पार्ट में, फर्स्ट पार्ट में सोल्ड की जगह पे हम सेल लिखेंगे, ठीक। अगला देखो, who do you think will win the game. अब किस पार्ट में error है इसमें, आपको क्या लगता है कि कौन जीतेगा, who do you think Will win the game, who आपका आ गया, आ गया सवाल, डू भी ठीक है, आपका हेल्पिंग वर्ब के बाद सब्जेक्ट आ रहा है, थिंक भी ठीक है, वर्ब आ रहा है, विल विन द गेम। इस क्वेश्चन में क्या आएगा आपका? नो error, सेकंड वाला, क्योंकि इसमें कोई error है ही नहीं, ठीक है। अगले पे देखो, क्योंकि स्टार्टिंग में यहाँ पे दे दिया उन्होंने वाई होम जो भी लगता है आपका डब्ल्यू एच फैमिली का वो तो दिया हुआ है, उसके बाद हमेशा आपका क्या आता है, हेल्पिंग वर्ब आता है, डू दिया हुआ है, फिर सब्जेक्ट आता है, तो, तो ठीक है स्ट्रक्चर इसका, तो कोई भी error नहीं है इसमें, ठीक है। अगला, my cousin can not understand why his teacher says that he that the earth move round the sun. मेरा जो कज़न है बहुत ही भोला है, वो समझ नहीं पा रहा कि टीचर ये क्यों बोलती है कि जो धरती है वो सन के आसपास घूमती है, मूव करती है। तो कभी भी अब यहाँ पे क्या दिया हुआ है, अर्थ जो है आपकी क्या है, मूव नहीं होगा, मूव्स होगा। अर्थ को एज अ सिंगुलर उसमें लिया हुआ है, तो वर्ब बताना है, तो वर्ब में क्या होगा, एस जोड़ेंगे तो ये मूव्स हो जाएगा, earth moves around the sun, ठीक है। और वैसे भी ये जनरल फैक्ट है, यूनिवर्सल ट्रुथ है। जब भी आपका यूनिवर्सल ट्रुथ होता है, यूनिवर्सल ट्रुथ होता है या कोई जनरल फैक्ट होता है, तो उसमें हमेशा ही हम सिंपल प्रेजेंट टेंस का यूज़ करते हैं, ठीक है। हम क्या यूज़ करते हैं, सिंपल प्रेजेंट टेंस का यूज़ करते हैं। इसी वजह से यहाँ पे earth moves around the sun हो गया है, ठीक है। आगे देखो, बस लास्ट है ये। Reading is no longer popular among the youthful of today as the influence of the internet has taken over a very important active hobby. अब क्या है, जो रीडिंग है आजकल के जो यूथ है वो रीड करना पसंद नहीं करते, पढ़ना पसंद नहीं करते। क्यों? क्योंकि उन्हें इंस्टाग्राम की रील्स चलाने में मज़ा आता है इंटरनेट की वजह से, कि भाई किसी का भी कुछ भी रील बना दो, आप खाना खा रहे हो सबसे पहले हर कोई रील बनाएगा, चाहे खाना ठंडा हो जाए, बट रील बनाना इज़ इम्पॉर्टेंट। आप तैयार हुए हो, आप इंस्टाग्राम के लिए तैयार होते हो, आप अपने लिए तैयार नहीं होते, क्योंकि आपको दिखाना है कि मैं कितना सुंदर दिख रहा हूँ, मैं कितनी सुंदर हूँ, राइट। अगर एग्री करते हो तो कमेंट करके बताना कि हर चीज़ आजकल नेट पे हो गई है, ठीक है। मतलब कुछ भी, मतलब लोग कुछ भी दिखा रहे हैं नेट पे, ठीक है, just to earn money, easy हो गया है पैसा कमाना, राइट। अब हर कोई क्या है, सोचता है कि यार आसानी से पैसा आ जाए, कोई ये नहीं सोचता कि यार प्रॉपर प्रोफेशंस क्या है, ख़त्म हो रहे हैं, कि डॉक्टर बनूंगा, इंजीनियर बनूंगा, राइट। चलो अब किस पार्ट में error इसके अंदर बताओ, 448 में। Reading is no longer popular among the youthful, youthful नहीं आएगा, यूथ आएगा, ठीक है, क्या आएगा, यूथ आएगा। तो किस पार्ट में error हो गया आपका, इस फर्स्ट वाले में error हो गया, ठीक है, फर्स्ट में हो गया। अब जो है इस लेक्चर को अच्छे से प्रैक्टिस कर लो, पीडीएफ आप लोगों को मिल जाएगी। मैं यहाँ लिख देती हूँ ISC steno टेलीग्राम चैनल है हमारा, कोई भी चैनल नहीं है, और ISC steno या steno आईएससी यही है, ठीक है। कुछ ऐसे फेक भी हैं लोग जो हैं हमारे नाम पे जो है एडमिशन्स ले रहे हैं, तो मैं आपसे रिक्वेस्ट कर रही हूँ कि हमारा एक ही चैनल है, यही चैनल है, इसके अलावा कुछ नहीं है। और जो नंबर दिया हुआ है हमने डिस्क्रिप्शन में नीचे, वो ही हमारा एडमिशन का नंबर है और कोई नंबर नहीं है, ना ही हमारी कोई ब्रांच है। हम सिर्फ मालवीय नगर में ही हमारा ऑफिस है, वहीं से हम ऑनलाइन ऑफलाइन सब ऑपरेट करते हैं। तो प्लीज़ जो है थोड़ा ध्यान दें एडमिशन्स लेने के टाइम पे, ठीक है। और अगर आपको कोई अलग नंबर से मैसेज करता है या कॉल करता है एडमिशन्स के लिए तो प्लीज़ हमें इन्फॉर्म करें। टेलीग्राम ग्रुप पे आप मुझे पर्सनली मैसेज कर सकते हो, बता सकते हो कि मैम ऐसे ऐसे मैसेज आ रहा है, काफ़ी हेल्प हो जाएगी आप लोगों की, ठीक है। चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना, नीचे लाइक शेयर का बटन है दबा दो, व्हाट्सएप स्टेटस पे लगाओ ताकि और लोग देख पाए, ठीक है। और अच्छे से तैयारी करो अपने अपकमिंग एग्जाम्स के लिए, जितने भी आ रहे हैं, सीजीएल के एग्जाम्स आ रहे हैं, ssc steno के आ रहे हैं, दिल्ली पुलिस वाले हैं, बहुत सारे एग्जाम्स आ रहे हैं, सब में ये कॉमन आएगा ही आएगा, ये कहीं नहीं जाने वाला। पीडीएफ आपको मैं टेलीग्राम में अभी अपलोड कर देंगे, तो फटाफट से जुड़ जाना। कोई भी डाउट होगा मैसेज करके पूछ लेना, ठीक है। मिलते हैं अगले लेक्चर के अंदर, बाय बाय।